Hello friends, you are most welcome to biology point. आज का हमारा टॉपिक है परागण, जिसे हम इंग्लिश में पॉलिनेशन बोलते हैं। ये टॉपिक जो है वो नाइन 10th class में भी आता है और हायर सेक्शन में भी आता है। तो फर्स्ट तो इसका कॉन्सेप्ट हमको क्लियर होना चाहिए कि ये होता क्या है एक्चुअल में। डेफिनेशन है यहाँ पर किसी पुष्प के पराग कणों का। अब पराग कण किसको बोलते हैं? फर्स्ट टाइम हम सबसे पहले हम देखेंगे कि जैसे कोई फ्लावर है, है ना, तो इसमें यहाँ पर स्टिग्मा रहता है। आप लोगों ने जो गुड़हल का फ्लावर होता है वो देखा होगा। गुड़हल के फ्लावर में बीच में एक लॉन्ग स्ट्रक्चर निकली हुई रहती है, है ना, और उसके ऊपर यहाँ पर जो है वो ब्राउन कलर का, डार्क रेड कलर का स्ट्रक्चर होता है इस टाइप का, और इसके आसपास ऐसे येलो येलो लगे हुए होते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं हम? ये जो येलो येलो यहाँ पर रहते हैं, इन येलो येलो जो पॉइंट्स है, इन पॉइंट्स को हम बोलते हैं पराग कोश। और इन पराग कोशों के अंदर जो है वो होता है पराग कण। पराग कण जो आप उस फूल के ऊपर पीले पीले कलर की जो स्ट्रक्चर देखते हैं, ऐसी डॉट डॉट वाली, जब अपन अगर उस फ्लावर को हाथ लगाते हैं तो ये जो येलो येलो पार्ट है ये अपने हाथों में भी लग जाता है, उसको बोलते हैं पराग कण, है ना। इसको क्या बोलते हैं? पराग कण। तो ये जो पराग कण है का, पराग कणों का उसी पुष्प, मतलब कि उसी फ्लावर पे या उसी जाति के किसी अन्य फ्लावर के वर्तिकाग्र, है ना, वर्तिकाग्र पर पहुंचने की प्रक्रिया को हम परागण कहते हैं। अब हमने पराग कण क्या होता है ये तो देख लिया। अब वर्तिकाग्र जो है ये वाला जो हिस्सा होता है इसको हम बोलते हैं वर्तिकाग्र। यहाँ पर मैंने नीचे भी डायग्राम बना रखा है वर्तिकाग्र, परागकण और ओवरी का। तो इस प्रकार से क्लियर हो गया आपको डेफिनेशन। आप कोई भी डेफिनेशन, कोई भी चीज़ पढ़ रहे हैं तो आपको उसके वर्ड्स सारे क्लियर होना चाहिए। अब देखिए मैंने यहाँ पर बताया, एक फ्लावर बनाया, बिल्कुल सिंपल सा फ्लावर बनाया है यहाँ पर मैंने। अब इसमें ये तो हमने बता दिया, इसको स्टिग्मा भी बोल सकते हैं या इसको वर्तिकाग्र भी बोल सकते हैं। और इसको हम ये जो स्ट्रक्चर है, ये वर्तिकाग्र जो होता है, ये जो होता है ये फीमेल पार्ट होता है, आप सभी को पता होगा। और जो ये पराग कण वाला पार्ट जो होता है ये क्या होता है, मेल पार्ट होता है, है ना, नर भाग होता है, और ये मादा जनन अंग होता है। तो यहाँ से जो है अब कोई फूल है, सपोज गुड़हल का फूल है ये, तो गुड़हल के फूल पे जब ये जो पुंकेसर, यहाँ पर जो पराग कण है, है ना, यहाँ पर जो पराग कोश होता है, एक एक चैम्बर होता है इस टाइप का, परागकोश इस टाइप का होता है, एक चैम्बर होता है जो कि अपने को पूरा एक ही दिखता है यहाँ से, और इसके अंदर बहुत सारे ऐसे डॉट डॉट स्ट्रक्चर होते हैं पाउडर टाइप, तो वो अपने हाथ में लग जाते हैं। अब कोई कीट आया, कीट है ना, अब वो कोई कीट आया इस फ्लावर के ऊपर बैठा, तो अगर वो इस पराग कणों के ऊपर बैठा है तो पराग कण जो है उस कीट के पैरों में चिपक जाएँगे, उसके पंखों में चिपक जाएँगे। अब ये कीट जो है वो उड़कर या तो उसी पौधे के और फ्लावर, उस पौधे के ऊपर जो और फ्लावर्स लगे उनके ऊपर जाके बैठेगा, या किसी दूसरे पौधे के फ्लावर पे जाके बैठेगा। ये कीट जो है ये उड़कर किसी और फ्लावर के स्टिग्मा पे आकर बैठ गया, है ना, वर्तिकाग्र पर आकर बैठ गया, तो वहाँ के परागकण उसने यहाँ छोड़ दिए। ये सारे परागकण इस स्टिग्मा के ऊपर भी स्ट्रक्चर होती है कि इसके ऊपर कोई भी जीव बैठता है तो उसके पैरों में या उसके पंखों में जो भी परागकण होते हैं वो सारे इस स्टिग्मा के ऊपर चिपक जाते हैं, है ना। तो इस प्रकार से ये प्रक्रिया पूरी होती है। फिर हम देखेंगे कि परागकण, परागण जो है वो दो प्रकार का होता है, ठीक है। परागण कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। हम फर्स्ट देखेंगे स्वपरागण। स्वपरागण जो होता है उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Self pollination. स्वपरागण जो है किसी पौधे के पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर या उसी पौधे के अन्य किसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर अगर गिरते हैं या पहुँचते हैं तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? स्वपरागण। अब मैंने आपको परागकण बता चुकी हूँ और आपको वर्तिकाग्र भी बता चुकी हूँ, है ना। तो अब हम देखेंगे कि कोई पौधा है, उसके ऊपर कोई फ्लावर लगा हुआ है, उसमें परा, उस फ्लावर के ऊपर परागकण है, तो वो परागकण उसी पौधे पे और भी फ्लावर्स लगे होंगे, तो उन फ्लावर्स के वर्तिकाग्र पर या तो गिर जाएँगे या फिर उसी पौधे के दूसरे किसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम क्या बोलते हैं? self pollination या स्वपरागण। ये प्रक्रिया भी मैंने यहाँ बता रखी है कि इस पौधे का ये जो फ्लावर है इसका जो परागकण है वो उड़, वो परागकण यहीं की यहीं इस स्टिग्मा पे आ जाएगा कीटों के द्वारा, या फिर ये परागकण उसी पौधे के किसी अन्य फ्लावर के स्टिग्मा पे चला जाएगा। तो और ये जो परागकण स्टिग्मा के ऊपर जाता है फिर यहाँ पर ये पोलन ट्यूब जनरेट होती है और फिर ये धीरे धीरे जो है वो फ्लावर के अंदर ओवरी में एंट्री करता है। परागकण जो होता है पोलन जर्मिनेशन की प्रक्रिया के द्वारा अंदर की तरफ जाता है और ओव्यूलेशन की प्रक्रिया होती है, निषेचन की क्रिया इसमें अंदर की तरफ होती है।
इसका उदाहरण है यहाँ पर मेराविलिसिस जलापा, ये वाला जो फ्लावर है इसमें स्वपरागण पाया जाता है। स्वपरागण के लिए पौधों में निम्नलिखित गुण होना, गुण उत्पन्न हो जाते हैं। देखिए, पुष्प जो होता है वो द्विलिंगी होता है। अब पुष्प है वो द्विलिंगी है, पुष्प फ्लावर में मेल पार्ट भी है, ये मेल पार्ट है, और ये जो वर्तिकाग्र है या स्टिग्मा है ये क्या है, फीमेल पार्ट है। तो मेल और फीमेल पार्ट दोनों होना चाहिए फुल फ्लावर में, बायसेक्सुअल होना चाहिए फ्लावर में। नर तथा मादा जननांग एक समय पर परिपक्व होना चाहिए, अर्थात मेल और फीमेल जो भी उसके सेक्सुअल पार्ट्स है वो एक ही टाइम पे दोनों मैच्योर होंगे, तभी उन दोनों में फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया हो सकेगी, है ना। फिर थर्ड पॉइंट है कि पुष्प जो होते हैं इनके जो स्वपरागण जिन पौधों में पाया जाता है उनके जो फ्लावर्स होते हैं वो आकर्षणहीन होते हैं, उनमें कोई भी अट्रैक्शन नहीं होता है। फोर्थ है पुष्प में जो फ्लावर होते हैं उसमें नेक्टर मकरंद उत्पन्न नहीं होता है, जिससे कि इनमें ज़्यादा कीट आकर नहीं बैठते हैं इन फ्लावर्स पे, जिससे कि इनमें पर परागण का कोई चांसेस नहीं होता है। और इनमें बीज जो होते हैं वो भी कम संख्या में होते हैं तथा छोटे होते हैं, साइज में बहुत ही छोटे होते हैं। Thank you very much friends. और आपको कोई प्रॉब्लम हो इस टॉपिक में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।